30 नवंबर को बढ़ोत पहुँचेंगे प्रदेश उपाद्यक्ष अर्विन शर्मा बढ़ोत के पंच मुखी मंदिर में यह कारेक्रम आयोजित होगा उनके इस कारेक्रम को सफल बनाने के लिए कारेकर्ताओं ने पूरी जान जोग दी है आज इस संदर्ब में एक बैठक का आयोजित दलीव विहार में किया गया बैठक संबोधित करते हुए दीपक शर्मा ने बताया कि बाजपा की प्रदेश उपाद्यक्ष अर्विन शर्मा का बागपत जन्पद में पहली बार आगमन हो रहा है उन्हाने बताया कि उनके देश के विकास में एहम योगदान रहा है वे गुजराद डेवलोप्मेंट इंफरस्ट्रक्चर के चेरमेन रहे हैं एक तरह वे गुजराद मॉडल के करता धरता रहे हैं उन्हें यू एनो ने भारत प्रशावसनिक सेवा में श्रेष्ट कारे करने के लिए सम्मानित भी किया है इस अफसर पर एक किसान समेलन का भी आयोजन किया जाएगा वे सबी बात पर पदादिकारियों से मीटिंग भी करेंगे बैठक में रादेशियाम भार्दवाज, बाबुराम भार्दवाज, सक्षम शर्मा, विशाल भार्दवाज, शुबम भार्दवाज, मनु तेवारी, दिगेच्वे सिंग, उतम तेवारी आदी मौजूद रहें आज हमने यहां सभी सनातनी विचारधारा, जो देश को विकास चाते हैं, उन लोगों की एक मिटिंग बुलाई थी, जो गड़ोत के रहने वाले हैं सभी अच्छा, क्या निरने लिया है, आजी बैठी मौजूद निरने, हमने ये निरने लिया है, 30 नमंबर में आदर्णिय श्री एके शर्मा जी आ रहे हैं, एके शर्मा जी वो सक्सियत है, जिनोंने देश को आगे बढ़ाने के लिए, और देश के सामने गुजुरात मोडल पे इस यतने बड़ोत को आने का टाइम दिया है, तो बड़ोत के लिए बागपत के लिए गोरव की बात है, इसलिए मैंने ये मैसिज आप पत्रकार बंदों के माध्यम से, और जो यहां जितने आदर्णिय जन सम्मानित जनवरिष्टिजन है, इन लोगे माध्यम से समाज को बता है, क्योंकि 16 लाख लोगों के पास मैसिज अगर जा सकता तो मीडिया के माध्यम से जा सकता है, मैं सभी मीडिया बंदों का धन्यवाद करता हूँ, अच्छा वो आ रहे हैं, तो अभी जो किरसी बिल वापस हुए है, हमने इस सम्मेलन को किसान सम्मेलन का है, क्योंकि नहां पर बहुत बड़ा वर्ग किसानों का भारजनता पार्टी के साथ है, जो एक भरमित किया जा रहा था 11 महिनों से किसान नराज है, किसान विपक्स में है, किसान कहीं हो रहे है, तो ये इस मीटिंग के माध्यम से संदेज देने की कोशिस की ज़िए